अष्टावक्र मुनि राजा जनक को आगे समझाते हुए कहते हैं, सुख दुखे जन्म मृत्यु, दैवा देवति निश्चयी, साध्यादर्शी निरायासः कुर्वन्नपि न लिप्यते। सुख दुख, जन्म मृत्यु दैव योग से ही होता है। ऐसा निश्चय वाला व्यक्ति साध्य कर्मों को देखता हुआ और प्रयास रहित कर्मों को करता हुआ भी उनमें लिप्त नहीं होता। इसी क्रम में अष्टावक्र कहते हैं कि सुख दुख एवं जन्म मृत्यु भी दैव योग से ही होती है। यह मनुष्य के अधिकार में नहीं है। यदि मनुष्य के अधिकार में होता है तो वह दुख और मृत्यु से हमेशा के लिए मुक्त हो जाता, किंतु वह कर नहीं सका। वह केवल भोगता ही है। अतः ज्ञानी इन्हें दैव योग से होते हैं, ऐसा निश्चय करके करने योग्य कर्म है उन्हें ही देखता हुआ प्रयास रहित कर्मों को करता है, जिससे वह उनमें लिप्त नहीं होता है। दैव योग से होना मानने के कारण वह कर्तापन से मुक्त हो जाता है, अहम भावना से मुक्त हो जाता है। उसे परम शांति मिलती है एवं वह उन कर्मों में लिप्त नहीं होता, जल कमलवत हो जाता है, वह दृष्टा मात्र रह जाता है। ऐसे कर्म करने में श्रम नहीं होता, आनंद मिलता है, तनावों से मुक्त रहता है, चिंता से मुक्त रहता है। हार जीत, लाभ हानि, जय पराजय, सफलता असफलता सब उसी का है। मैं केवल उपकरण मात्र हूँ, निमित्त मात्र हूँ। ऐसा मानने वाला ज्ञानी निर्भार, चिंता मुक्त, तनाव मुक्त होकर जीता है। इसके विपरीत अज्ञानी स्वयं को कर्ता मानकर फल की इच्छा से काम करता है, जिससे वह सदा ही दुखी, अशांत, चिंतित एवं तनावग्रस्त रहता है। यह एक मनोवैज्ञानिक सत्य है, साथ ही इसमें आध्यात्मिक सत्य भी है कि ऐसा कर्म करने वाला अज्ञानी कर्म फल का भोक्ता नहीं होता। ज्ञान को उपलब्ध हुआ व्यक्ति फल की कामना रहित होकर कर्म करता है। उनके कर्म मानव मात्र के कल्याण के लिए ही होते हैं। वह कर्मों को देह और इंद्रिय का ही धर्म मानते हैं, आत्मा का नहीं, तथा उसमें कर्तापन नहीं होता, जिससे कर्मों के फल का विधान उस पर लागू नहीं होता। वह कर्म फल से मुक्त ही रहता है। भारतीय अध्यात्म इसी कारण से दैव योग, भाग्य, ईश्वर, फल की इच्छा का त्याग इत्यादि पर विशेष जोर देता है, जिससे वह शांति से जी सके, चिंताओं, परेशानियों, तनावों से मुक्त रह सके। अष्टावक्र आगे कहते हैं, चिंतया जायते दुखम नान्यथेहेति निश्चयी तया हीनः सुखी शांतः सर्वत्र गलितस्पृहः। इस संसार में चिंता से दुख उत्पन्न होता है, अन्यथा नहीं होता। ऐसा जो निश्चय पूर्वक जानता है वह सुखी और शांत है, सर्वत्र उसकी स्पृहा गलित है और वह चिंता से मुक्त है। इसी क्रम में अष्टावक्र कहते हैं कि जहाँ अहंकार है वहीं कर्ता भाव है, एवं जहाँ कर्ता भाव है अर्थात ये सब मैं ही कर रहा हूँ ऐसा भाव है, वहीं फलाकांक्षा होगी और चिंता भी वहीं होगी। जहाँ चिंता है वहीं तो दुख है। ज्ञानी ही ऐसा मानता है कि मैं करता नहीं हूँ, निमित्त मात्र हूँ। सभी कर्म ईश्वर के ही कर्म हैं, उसी के आदेश एवं प्रेरणा से मैं कर्म कर रहा हूँ। मैं तो वाहन मात्र हूँ, बांसुरी मात्र हूँ, बजाने वाला तो वही है, स्वर उसी के हैं। ऐसा मानकर कर्म करने वाला निर्भार होकर, चिंता मुक्त होकर जीता है। ऐसा व्यक्ति ही सुखी और शांत है। इस भावना से उसकी इच्छाएँ सर्वत्र गलित हो जाती हैं। वह अपनी इच्छा से नहीं, परमात्मा की इच्छा मानकर कर्म करता है, अतः वह चिंता मुक्त रहता है। जिस प्रकार छोटा बच्चा अपने पिता की उंगली पकड़कर निश्चिंत हो जाता है, उसी प्रकार मनुष्य परमात्मा का सहारा लेकर निश्चिंत जीता है, जिससे वह अनेकों प्रकार की मानसिक उलझनों से मुक्त रहता है। जो ईश्वर की सत्ता में ही विश्वास नहीं रखते, उनका जीवन अनेक प्रकार की कुंठाओं से ग्रस्त रहता है। अतः मानसिक संतुलन को बनाए रखने के लिए ईश्वर की ऐसी धारणा अत्यंत महत्वपूर्ण है। ईश्वर है या नहीं, यह इतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना उसका मानना महत्वपूर्ण है।
अष्टावक्र आगे कहते हैं, ना हम देहो, न मे देहो, बोधो हम इति निश्चय कैवल्यमेव संप्राप्तो, न स्मरत्य कृतम कृतम। मैं शरीर नहीं हूँ, देह मेरी नहीं है, मैं तो चैतन्य हूँ। ऐसा जो निश्चय पूर्वक जानता है, वह पुरुष कैवल्य को प्राप्त होकर किए और अनकिए कर्म का स्मरण नहीं करता। अष्टावक्र कहते हैं कि जो आत्मज्ञान को उपलब्ध हो गया है, वह अपने को निश्चय ही बोध स्वरूप चैतन्य आत्मा ही समझता है। उसका शरीर से संबंध विच्छेद हो जाता है। इसलिए ऐसा ज्ञानी कहता है, मैं शरीर नहीं हूँ, आत्मा हूँ। आत्मा का कोई शरीर नहीं होने से वह कहता है, मेरा शरीर नहीं है। ज्ञानी ही ऐसा निश्चय पूर्वक जानता है, जिससे वह कैवल्य को प्राप्त हो जाता है। कैवल्य को प्राप्त हुआ ज्ञानी अपने को आत्मस्वरूप मानता है, जिससे वह किए और अनकिए कर्मों का स्मरण नहीं करता, क्योंकि जो कर्म किए गए हैं वे शरीर द्वारा किए गए हैं, जो अनकिए रह गए हैं केवल विचारों तक ही सीमित रह गए हैं, वे मन की सीमा में आते हैं। दोनों का आत्मा से कोई संबंध नहीं होने से वह उनका स्मरण नहीं करता। अष्टावक्र आगे कहते हैं, आ ब्रह्मस्तंभ पर्यंतम अहमेवेति निश्चयी निर्विकल्पः शुचिः शान्तः प्राप्ता प्राप्त विनिर्वृत्तः। ब्रह्म से लेकर तृण पर्यंत मैं ही हूं, ऐसा जो निश्चय पूर्वक जानता है वह निर्विकार, शुद्ध, शांत और प्राप्त अप्राप्त से मुक्त है, निवृत्त है। अज्ञानी शरीरों को देखता है, पदार्थों को देखता है, इसलिए उसे भिन्नताएँ दिखाई देती हैं। किंतु ज्ञानी इस संपूर्ण सृष्टि के मूल तत्व ब्रह्म को, आत्मा को देखता है, जिससे इस सृष्टि का अस्तित्व है, इसलिए उसे इस संपूर्ण सृष्टि में एकता दिखाई देती है, एक साम्य दिखाई देता है। जिसने आत्मा को जान लिया है वह आत्मरूप ही हो जाता है। वह संपूर्ण सत्ता को अपनी ही सत्ता समझने लगता है। भिन्न भिन्न शरीरों एवं भिन्न भिन्न आत्माओं का अज्ञान समाप्त हो जाता है। अष्टावक्र कहते हैं कि जिस ज्ञानी को ऐसा निश्चय हो जाता है कि मैं आत्मा हूं और ब्रह्म से लेकर के एक तृण पर्यंत मेरा ही, आत्मा का ही विस्तार है। मैं एक हूँ और अद्वय हूँ। यह सृष्टि मेरी नहीं, बल्कि मैं ही सृष्टि हूँ। मेरे से भिन्न कुछ है ही नहीं। ऐसा व्यक्ति निर्विकल्प हो जाता है। दूसरा कोई विकल्प रहता ही नहीं। वही व्यक्ति शांत और शुद्ध हो जाता है, निखालिस स्वर्ण हो जाता है। जितनी विकृति, विजातीय अशुद्धता थी, सब दूर हो गई। अब ऐसा व्यक्ति प्राप्त से भी मोह नहीं करता, न अप्राप्त की चिंता करता है, दोनों से सर्वथा मुक्त हो जाता है। ऐसा व्यक्ति कह सकता है कि सब कुछ मेरा है अथवा मेरा कुछ भी नहीं है। यही ज्ञानी की स्थिति है, यही तो मुक्ति है। अष्टावक्र आगे कहते हैं, नानाश्चर्यम इदम विश्वम न किंचिदिति निश्चयी निर्वासनः स्फूर्ति मात्रो न किंचिद इव शाम्यति। अनेक आश्चर्यों वाला वह विश्व कुछ भी नहीं है, अर्थात मिथ्या है। ऐसा जो निश्चय पूर्वक जानता है वह वासना रहित बोध स्वरूप मुक्त होकर इस प्रकार शांति को प्राप्त है, मानो कुछ भी तो नहीं है। जिसने शाश्वत को जान लिया वह क्षण भंगुर में रुचि ही नहीं लेता। जिसने परम तत्व को जान लिया वो व्यक्ति क्षुद्र में मोहित नहीं हो सकता। जो अद्वैत के परमानंद में मग्न हो गया वह द्वैत के अशांत, दुखमय एवं क्लेशयुक्त घेरे से बाहर हो जाता है। फिर उसकी इस क्षणिक एवं नाशवान संसार के प्रति वासना, आसक्ति इत्यादि सब कुछ छूट जाती है एवं वह परम शांति को उपलब्ध हो जाता है। अष्टावक्र कहते हैं कि यद्यपि यह संसार अनेक आश्चर्यों वाला है, किंतु आत्मानंद के सामने कुछ भी नहीं है, मिथ्या है, रसहीन है। बोध स्वरूप पुरुष आत्मज्ञानी ऐसा निश्चय पूर्वक जानता है, इसलिए वह संसार को मिथ्या समझकर शांति को प्राप्त होता है। संसार में सत्य है, आनंद, सुख दुख, हर्ष विषाद इत्यादि का जो अनुभव होता है वह सब मनुष्य की वासना एवं अहंकार के कारण है। जिनसे वासना एवं अहंकार की ही तुष्टि होती है वह सुखपूर्ण ज्ञात होता है। विपरीत होने पर दुख होता है।
किंतु सृष्टि अपने नियमों से चलती है, उसे प्रत्येक मनुष्य के सुख दुख की चिंता नहीं है। मनुष्य अपने को उन नियमों के अनुकूल बनाकर सुखी हो सकता है एवं विपरीत जाने पर टूटता है, कष्ट पाता है। आत्मज्ञानी इस रहस्य को जान लेता है, जिससे वह सृष्टि के नियमों के अनुकूल व्यवहार करता है तथा सृष्टि की अवहेलना उपेक्षा करता है। उन्हें मिथ्या एवं तथ्यहीन असत्य समझने लगता है। इसी से उसे शांति प्राप्त होती है। इसके विपरीत संसारी मनुष्य सृष्टि के नियमों के अज्ञान के कारण सांसारिक, सामाजिक आदि नियमों में उलझकर अशांति को ही प्राप्त होता है। ज्ञानी एवं अज्ञानी की दृष्टि में यही तो अंतर होता है। सृष्टि के नियमों को जान लेना ही ज्ञान है एवं इन्हें नहीं जान पाना ही अज्ञान है। इसलिए ज्ञान से ही अज्ञान मिटता है, भ्रांति दूर होती है, सत्य उपलब्ध होता है, शांति प्राप्त होती है। अज्ञान से लड़ना व उसे सीधा हटाने का प्रयत्न करना, बिना दीपक जलाए अंधेरे को हटाने के प्रयत्न के समान है। यह भागने से नहीं, जागने से होगा, त्याग से नहीं, उपलब्धि से होगा। अष्टावक्र जैसा ऊंचा वक्तव्य कोई नहीं दे सका। सारभूत में अंतिम क्रांतिकारी बात कह दी कि मैं ही सत्य हूं, मैं ही संसार हूं, मैं ही सृष्टि हूं। मुझसे भिन्न यह सृष्टि नहीं है, मुझसे भिन्न यह संसार नहीं है, मैं ही हूं, मैं ही हूं।